Hello friends, welcome back to channel the secret of investing. दोस्तों आज आप लोग ने देखा मार्केट में बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिली। लगभग 120 पॉइंट निफ्टी ऊपर क्लोजिंग दिया है 15,834 के आसपास का, और सेंसेक्स ने भी 395 पॉइंट अप साइड मोमेंटम दिखाया और वहां पे क्लोज दिया है लगभग 52,880 के आसपास का। आज बहुत सारे स्टॉक ने अपने 52 वीक हाई को टच किया, लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं ये एक लार्ज कैप कंपनी है और बहुत ही शानदार कंपनी है। अगर हम लोग इसके प्रोडक्ट की बात करें तो हम लोग शायद इसके प्रोडक्ट से ही एक ब्रांड का नाम जानते हैं, फेविकोल pidilite कंपनी का प्रोडक्ट है। बहुत से कम लोगों को पता है, लेकिन फेविकोल फेविकोल के ही नाम से जाना जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं मोनोपोली टाइप के जो बिजनेस होते हैं लगातार growth दिखाते हैं। हम लोग मंथली चार्ट में देखेंगे कि आप लोगों को बहुत ही कम रेड कैंडल आपको इस स्टॉक में देखने को मिलती है। शायद ही ये स्टॉक बहुत ही बहुत ही कम टाइम गिरते हुए दिखाई देते हैं मंथली चार्ट में, और लगातार स्लो मोमेंटम दिखा के आपको कितनी बड़ी तेजी ये स्टॉक बना के देते हैं। आप लोगों को मार्केट में ऐसे ही स्टॉक ढूंढने चाहिए जो बहुत ही शानदार तरीके का बिजनेस रखते हो और आगे चल के लगातार उस बिजनेस को अच्छा और बेहतर कर सकते हो। क्योंकि देख सकते हैं ये स्टॉक लगातार स्लो मोमेंटम दिखाते दिखाते ही 2015 में 300 से 2200 के आसपास का आपको नज़र आता हुआ दिखाई दिया है। लगातार पिछले तीन महीनों से आपको इस स्टॉक में बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिली है। आपको आगे भी ये स्टॉक इसी तरीके से मोमेंटम दिखाता हुआ दिखाई देगा। अगर हम लोग बात करें कंपनी के फंडामेंटल की तो आप लोग देखेंगे कंपनी एक लाख दस हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ का मार्केट कैप होल्ड करती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। अगर हम लोग बात करें डेप्थ की तो तीन साल पहले 125 करोड़ के आसपास का मार्केट कंपनी पे डेप्थ हुआ करता था और अब हो गया है 322 करोड़ का। तो डेप्थ में हल्का सा बढ़ोतरी हम लोग को जरूर देखने को मिली है, लेकिन दोस्तों ये डेप्थ अभी भी इस कंपनी के लिए बिल्कुल मामूली है। कंपनी का मार्केट कैप एक लाख के आसपास का है, तो 300 के आसपास करोड़ का डेप्थ हम लोग मिनिमम ही रख सकते हैं या फिर उसको नेग्लिजिबल कर सकते हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें कंपनी का तो लगभग 29.3% के आसपास का है, जो कि बहुत ही शानदार है। शेयर होल्डिंग फंड के कंपनी बहुत अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर रही है, लगभग 22.5% के रिटर्न उसमें भी आपको देखने को मिलेंगे। अगर हम लोग कंपनी के पास्ट ईयर परफॉर्मेंस की बात करें तो आप लोग ने देखा पिछले 10 सालों से स्टॉक ने लगातार 29% के सीएजीआर से रिटर्न प्रोवाइड करा के दिखाएं। अगर कोई लार्ज कैप कंपनी आपको इस तरीके के रिटर्न प्रोवाइड करा के दिखाती है तो आप लोगों को स्मॉल कैप या मिड कैप से भी रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग लार्ज कैप कंपनी भी अच्छी ढूंढ के अच्छे रिटर्न कमा सकते हैं। पिछले पाँच सालों में लगातार 25% के रिटर्न आपको दिखाती हुई आई है, पिछले तीन सालों में 27% के और पिछले एक साल में 57% के रिटर्न आपको देखने को मिले हैं। कंपनी कंपाउंड प्रॉफिट growth बहुत ही शानदार है, चौदह चौदह परसेंट के आसपास की। सेल्स growth में हल्की सी कमजोरी आपको पिछले तीन और पाँच सालों से देखने को मिली है, लेकिन दोस्तों ये कंपनी लगातार अपने नेट प्रॉफिट को पिछले साल से अच्छा ही बनाती हुई आ रही है। आप लोग देख सकते हैं कि पिछले मार्च 2010 में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ करता था 273 करोड़ का। अगर हम लोग मार्च 2021 का डाटा एनालाइज करें तो आप लोग देखेंगे 1131 करोड़ के आसपास का डेप्थ इस कंपनी पे सॉरी प्रॉफिट जनरेट करके दिखाया है। अगर हम लोग देखें तो ये 10 सालों में कंपनी ने पाँच गुने से ज़्यादा अपना प्रॉफिट को बढ़ा दिया है। एवरी ईयर कंपनी लगातार अपने प्रॉफिट को जनरेट करती है और लगातार कंपनी पिछले साल से अच्छा प्रॉफिट जनरेट करने की कोशिश करती है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है। और आप लोग देखेंगे कंपनी अदर इनकम भी बहुत ही शानदार जनरेट करने लगी है। लगभग 115 करोड़ की अदर इनकम जो कि बहुत ही हाई होती है। तो कंपनी ना ही केवल अपने कोर बिजनेस में अच्छा करने की कोशिश कर रही है, बल्कि अदर बिजनेसेस में भी बहुत ही शानदार तरीके से कोशिश करने की दिखा रही है। अगर हम लोग बात करें फोकास्ट की तो आप लोग देखेंगे लगभग 20 एनालिस्ट की राय यहाँ पे डली हुई है, जिसमें कि केवल 20 परसेंट एनालिस्ट बोलते हैं इस स्टॉक को बाय करने के लिए। हम लोगों ने पिछले एक साल से देखा कि बहुत ही शानदार तेज़ी हर स्टॉक ने दिखाई है। तो यहाँ से अब आगे का मोमेंटम थोड़ा सा कम ज़रूर हो सकता है, लेकिन दोस्तों अगर आप लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और long term के लिए स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो जब भी इस स्टॉक में गिरावट आए तो आप लोग ऐड करके रख सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने पिछले एक साल से देखा ऑलरेडी 56 परसेंट की रिटर्न इस स्टॉक ने प्रोवाइड करा के दिखा दिए हैं। अगर हम लोग बात करें पिछले पाँच सालों के परफॉर्मेंस की तो 205 परसेंट के रिटर्न ऑलरेडी इस स्टॉक ने दिखा दिए हैं। कंपनी स्लो मोमेंटम दिखाती है लेकिन लगातार growth दिखाती है। अगर हम लोग बात करें मार्च में इस कंपनी ने ज़्यादा गिरावट भी देखने को नहीं मिली थी। आप लोग देख सकते हैं जहां कंपनियां 50 टू 60 परसेंट फॉल आउट हो गई थी, लेकिन इस कंपनी ने बहुत ही कम गिरावट देखने को मिली थी और बहुत ही शार्प रिकवरी इस स्टॉक में देखने को मिली है। तो long term के लिए ये स्टॉक बहुत ही शानदार है। आप लोगों के पास है तो इसको बेचने की गलती बिल्कुल भी मत करिएगा, लगातार आपको अच्छा ही परफॉर्मेंस दिखाता हुआ दिखाई देगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।